दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। Bihar Shikshak Bharti के लिए अगर आपने अप्लाई किया है तो ये इंपॉर्टेंट Update आपके लिए है। जैसा कि आप यहाँ पर जान रहे हैं कि पूरी तरीके से यहाँ पर आगे की प्रोसेस जो है एग्जाम के बाद वो स्टार्ट हो गई है और क्या-क्या Update आया मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। तो यहाँ पर 9, 10 और 11, 12 इसके लिए जो भी लोगों ने अप्लाई किया था उनके लिए Update है और दो अलग-अलग Update है और 1 से 5 की भी हम यहाँ पर बात करेंगे कि क्या होने वाला है। तो पहले यहाँ पर दोनों Update देख लेते हैं। तो जो पहला Update यहाँ है वेबसाइट पर वो यहाँ पर देख लीजिए क्या है कि विद्यालय अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता के 9, 10 और 11वें 12वें उच्च माध्यमिक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा में सम्मिलित द्वारा ऑनलाइन आवेदन करते समय अपलोड किए गए डॉक्यूमेंट का जो सत्यापन है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके मूल प्रमाण पत्र और कागजात के साथ दिनांक 4 सितंबर से 12 सितंबर तक जिला स्तर पर कर दिया जाएगा। अब युद्ध स्तर पर काम चल रहा है, 9, 10, 11, 12 का सीधे अब हो जाएगा। राज्य के विद्यार्थी बाहर के अभ्यर्थियों का दस्तावेज सत्यापन पटना मुख्यालय में कराया जाएगा। अभ्यर्थी अपना दस्तावेज सत्यापन निर्धारित अवधि के अंतर्गत अपने जिला मुख्यालय में कराना सुनिश्चित करेंगे। ये बहुत जरूरी है और इस पर आप लोग ध्यान रखिएगा। एक और यहाँ पर Update आया है जिसमें क्या कहा जा रहा है कि जो उच्च 9, 10 और 11, 12 के दिव्यांग अभ्यर्थी हैं उनका मेडिकल दिनांक 1 सितंबर से 8 सितंबर तक जिला स्तर पर गठित मेडिकल बोर्ड द्वारा अभ्यर्थियों के समर्प, समर्पित दिव्यांग प्रमाण पत्र के आधार पर जांच किया जाएगा। यदि विशेष कारणों से दिव्यांगता की जांच जिला स्तर पर गठित मेडिकल बोर्ड में से संभव नहीं हो सकती है तो ऐसे दिव्यांग अभ्यर्थी को आईजीआईएमएस पीएमसीएच में अग्रसरित करेंगे। और राज्य के बाहर के अभ्यर्थियों का दिव्यांगता प्रमाण पत्र की जांच पटना में आईजीआईएमएस और पीएमसीएच में ही कराया जाएगा और ये स्थिति में हम लोग सुनिश्चित करने, करना, करने का प्रयास करेंगे। और 1 टू 5 के लिए आप में से काफी लोग यहाँ पर निश्चित रूप से जानना चाह रहे होंगे और 1 टू 5 के लिए यहाँ पर क्लियरली बोल दिया गया था कि अभी जो है इसको हम लोग होल्ड पे रखेंगे, जब तक बीएड का कुछ फाइनल ये नहीं आ जाता है तब तक हम उसको होल्ड पे रखेंगे। हालांकि उसका भी प्रोसेस वो लोग चला रहे होंगे। और इस पर एक और ट्वीट आया था अतुल प्रसाद सर का कि बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसमें कि सारे बच्चे का सिलेक्शन हो जाएगा, बशर्ते कि उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सही हो, उसमें कोई दिक्कत ना हो। तो ये दोस्तों Update है और मैं उम्मीद करूंगा कि आगे भी यहाँ पर जो है चीजें निकले और बिहार में जो अ, अप्लाई करने के लिए 1 टू 5 को मौका मिलेगा कि नहीं, मतलब 1 टू 5 का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा या फाइनल होगा कि नहीं होगा, इस पर एक कल से वीडियो भी वायरल हो रही है जो कि कोर्ट का बताया जा रहा है और इसमें यह कहा जा रहा है कि bihar shikshak bharti को भी उन चीज़ों का पालन करना पड़ेगा। ये भी पूछा गया कि ये तो भर्ती पहले भी आई थी, लेकिन ये बोला गया कि क्योंकि नियुक्ति तो नियम निकलने के बाद ही हो रही है जिसमें कि बीएड को प्राइमरी में अप्लीकेबल नहीं करना है। हालांकि इस पर फाइनल डिसीजन अभी तक नहीं आया है, लेकिन इस प्रकार की चीज़ें चर्चाएं चल रही है और इसलिए भी होल्ड पे है। आगे जैसे भी कोई और Update आती है तो मैं बताऊंगा। 9, 10 और 11, 12 वाले अपना करवाएं जाके जल्द से जल्द सही तरीके से सब कुछ, और 1 टू 5 के लिए जैसा भी प्रोसेस होगा बताया जाएगा। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।